दोस्तों, आज हम लोग Human body के बारे में पढ़ेंगे। Human body एक मशीन जैसा काम करता है। जैसे एक मशीन में बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, बिल्कुल वैसे ही हमारे शरीर में भी बहुत सारे पार्ट्स होते हैं। हमारा शरीर छोटी-छोटी कोशिकाओं से मिलकर बना हुआ है। ये सबसे छोटी इकाई होती है हमारे शरीर के लिए, या ऐसा बोलें किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए। जैसे मशीन में सबसे छोटी इकाई एक स्क्रू होता है, वैसे ही हमारे शरीर में सबसे छोटी इकाई कोशिका होती है, जिसे हम लोग सेल कहते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि हमारा शरीर का सबसे छोटी इकाई कोशिका हुई। It means cell is the tiniest unit of any living organism. बहुत सारी कोशिकाओं को मिलाने से उत्तक का निर्माण होता है। उत्तक जिसे हम लोग टिश्यू बोलते हैं, जिसका एक खास काम होता है हमारे शरीर में। बहुत सारे उत्तकों को मिलाने से ऑर्गन का निर्माण होता है, जिसे हम लोग अंग बोलते हैं, जिसका एक खास काम होता है। बहुत सारे organs को हम लोग मिलाते हैं तो organ system बनता है और इस प्रकार हमारा पूरा शरीर तैयार होता है। इसका मतलब हम लोग ये बोल सकते हैं कि हमारे शरीर की सबसे छोटी इकाई कोशिका हुई। बहुत सारे कोशिकाओं को मिलाने से उत्तक का निर्माण होता है, बहुत सारे उत्तकों को मिलाने से ऑर्गन का निर्माण होता है और बहुत सारे organs को मिलाने से organ system का निर्माण होता है और हमारा शरीर बनकर तैयार होता है। ऑर्गन दो तरह के होते हैं, एक इंटरनल organs, दूसरा एक्सटर्नल organs. इंटरनल organs उन्हें कहते हैं जो हमारे शरीर के अंदर होते हैं, जिन्हें हम देख नहीं सकते, जैसे हमारा हृदय, heart, lungs, kidney, brain etceteras. और कुछ organs वैसे होते हैं जिन्हें हम लोग अपनी आँखों से देख सकते हैं, जैसे हमारा नाक, आँख, त्वचा, जीवा, इन सबको हम अपने आँखों से देख सकते हैं, इसलिए हम लोग इनको एक्सटर्नल organs बोलते हैं। एक्सटर्नल ऑर्गन का ही एक हिस्सा हमारा सेंस ऑर्गन होता है। आप लोग जानते होंगे सेंस ऑर्गन जो हमें सेंस का एहसास दिलाता है, संवेदना का एहसास दिलाता है, महसूस का ये एहसास दिलाता है, जैसे हमारा आँख, नाक, कान, त्वचा, जीवा, ये हमारे पांच सेंस ऑर्गन होते हैं।
अब हम लोग आँख के बारे में पढ़ेंगे। हमारा आँख जो है सेंस ऑफ विजन का एहसास दिलाता है।
ये हमें सिखाता है जब किसी वस्तु पे हम लोग देखते हैं तो उसका रंग कैसा है, उसका आकार कैसा है, उसका रूप कैसा है, इन सभी चीज़ों के बारे में सिखाता है। जब हम लोग किसी वस्तु को देखते हैं तो हमारा दिमाग के पास एक मैसेज जाता है। हमारा दिमाग ये बताता है कि ये वस्तु क्या है और उसके हिसाब से हम लोग उसका रिस्पॉन्ड करते हैं, यानी कि उत्तर देते हैं। दोस्तों, अब हम लोग नाक के बारे में पढ़ेंगे। नाक का दो बहुत महत्वपूर्ण काम होता है। पहला, रिस्पायरेशन में ये काम करता है, यानी कि हम लोग जो ऑक्सीजन अपने शरीर के अंदर लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड जो शरीर के बाहर करते हैं, यहाँ पर नाक का बहुत बड़ा रोल होता है। दूसरा, ये हमें सेंस ऑफ स्मेल का भी एहसास कराता है, जैसे कोई खुशबूदार चीज़ हो या बदबूदार, जैसे फ्लावर, परफ्यूम, ये सब खुशबूदार चीज़ें होती हैं। कचड़े, सड़े हुए अंडे, ये बदबू देते हैं। इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि नाक हमारे लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। दोस्तों, अब हम लोग कान के बारे में पढ़ेंगे। कान जो होता है हमें सेंस ऑफ ईयर का एहसास दिलाता है। हम लोग कोई चीज़ जो सुनते हैं, हमारी आवाज़ हो, आपकी आवाज़ हो, किसी चीज़ की आवाज़ हो, हम लोग आवाज़ से पहचानने की कोशिश करते हैं। ये आवाज़ या तो अच्छा हो सकता है या पर बुरा। अच्छा को हम लोग स्वीट सूदिंग वॉइस बोलते हैं और जो बुरा होता है उसे कर्कश या लाउड बोलते हैं। तो अब हम लोग स्किन के बारे में पढ़ते हैं। ये हमें सेंस ऑफ फील का एहसास दिलाता है। आपको मालूम होगा हमारे शरीर का सबसे महत्वपूर्ण संवेदनशील जो पार्ट होता है वो हमारी उंगलियों का टिप होता है। ये किसी चीज़ को छूने से दूर से भी सेंस कर लेता है कि वो चीज़ या तो गर्म है या तो ठंडा है, कोई चीज़ ब्लंट है, शार्प है, नुकीला है, कैसा भी हो, इसका एहसास हमें जस्ट छूने मात्र से ही पता चल जाता है। यानी कि हम बोल सकते हैं हमारा स्किन बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव पार्ट होता है हमारे शरीर में। अब हम लोग टंग के बारे में पढ़ेंगे, जिसे हम जीवा बोलते हैं। ये हमारे सेंस ऑर्गन का पांचवा पार्ट होता है। ये हमें सेंस ऑफ टेस्ट का एहसास दिलाता है। हमारे जीव में अलग-अलग तरह के टेस्ट बड होते हैं। टेस्ट बड का मतलब होता है जिससे हमें ये पता चलता है कि कोई भी चीज़ मीठी है, नमकीन है, खट्टा है, कैसा उसका टेस्ट है। यानी कि हमारा जीभ जो है अलग-अलग टेस्ट का एहसास दिलाता है। मीठा, खट्टा, नमकीन, तीता, कैसा भी हो, इसका एहसास हमें जीभ से पता चलता है। डाइजेस्टिव सिस्टम यानी कि पाचन तंत्र, इसका मुख्य काम होता है हमारे खाए हुए भोजन को डाइजेस्ट करना, पचाना और एनर्जी को फाइंड आउट करना। सबसे पहले भोजन जो है जब पहला बाइट हम लोग लेते हैं वहीं से शुरू हो जाता है। वहाँ से हम लोग मुंह में डालते हैं, सलाइवा के साथ मिलता हुआ ये हमारे ओसोफेगस के माध्यम से हमारे स्टमक में पहुंचता है। स्टमक में बहुत सारी प्रक्रियाएं होती हैं, वहाँ से होता हुआ स्मॉल इंटेस्टाइन में आता है। वहाँ पर विली के माध्यम से न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब होता है। उसके बाद लार्ज इंटेस्टाइन में आता है। लार्ज इंटेस्टाइन में वाटर और भी पदार्थ को एब्जॉर्ब करता है। उसके बाद ये हमारे रेक्टम के माध्यम से, एनस के माध्यम से हमारे शरीर से बाहर निकल जाता है। डाइजेशन का सबसे इम्पॉर्टेंट काम होता है, ये हमारे भोजन को सॉल्यूबल फॉर्म में तोड़ देता है। सॉल्यूबल फॉर्म में तोड़ने का रीज़न ये है कि इसमें प्रेजेंट जितने भी न्यूट्रिएंट्स हैं, जैसे water, salt, glucose, vitamin, carbohydrate, protein, fats, इनको एब्जॉर्ब किया जा सके और इसको एनर्जी में कन्वर्ट किया जा सके ताकि हमारा पूरा शरीर एनर्जाइज हो पाए। Nervous system. Nervous system का मुख्य पार्ट हमारा ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड और नर्व, ये मिलकर नर्वस सिस्टम का निर्माण करते हैं। हमारा ब्रेन हमारे माथे में यानी कि खोपड़ी की हड्डी के अंदर होता है। इसका मुख्य काम हमारे पूरे शरीर को नियंत्रित करना है, कंट्रोल करना है। यह स्पाइनल कॉर्ड के माध्यम से यानी जो हमारा रीढ़ की हड्डी होता है उसके माध्यम से हमारे पूरे शरीर में अटैच्ड होता है, कंट्रोल करता है। ये ये हमारे सारे एक्शंस जैसे सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना, नाचना, गाना, कोई भी काम करते हैं, ये सारी चीज़ों को कंट्रोल करता है। Respiratory system, श्वसन तंत्र। हम लोग दिन रात सांस लेते हैं, ऑक्सीजन को शरीर के अंदर, कार्बन डाइऑक्साइड को शरीर से बाहर। इस प्रक्रिया को हम लोग रिस्पायरेशन कहते हैं। जब हम लोग ऑक्सीजन को शरीर के अंदर लेते हैं तो ये विंड पाइप के माध्यम से हमारे लंग्स में जाता है और जो फिल्टर्ड ऑक्सीजन हमारा शरीर यूज़ करता है और जो उसका वेस्ट पार्ट होता है कार्बन डाइऑक्साइड, उसको हम लोग अपने नाक से बाहर कर देते हैं। इसका सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट जो होता है नाक, विंड पाइप और लंग्स। सर्कुलेटरी सिस्टम, हमारे शरीर में छोटे-छोटे रक्त नलिकाओं जिसे हम ब्लड वेसल्स बोलते हैं, इसका बहुत बड़ा नेटवर्क होता है जो हमारे हार्ट और ब्लड से अटैच्ड होता है। ये सारे मिलकर सर्कुलेटरी सिस्टम का निर्माण करते हैं। इनका सबसे इम्पॉर्टेंट काम हमारे शरीर में फ्लो ऑफ ब्लड को मेंटेन करना होता है।
इसका सबसे सेंट्रल पार्ट हमारा हार्ट होता है, जो हमारे ब्लड को पंप करके पूरे शरीर के हर पार्ट में, हर हिस्से में पहुंचाने का काम करता है। मस्क्यूलर सिस्टम, हमारे शरीर का जो मसल्स है वो Tissues का बना होता है। हमारे शरीर में 600 से ज़्यादा तरह के मसल्स होते हैं। ये सारा मसल्स हमारे बोन्स को कवर किए हुए रहता है, अटैच्ड रहता है, जिससे कि हमारा बॉडी का फ्रेमवर्क तैयार होता है और हमारे बोन्स को मूवमेंट में हेल्प करता है। स्केलेटन सिस्टम, हमारा शरीर हड्डियों से मिलकर बना हुआ होता है। हमारे शरीर में 206 हड्डियाँ होती है और ये पूरी हड्डियाँ मिलकर स्केलेटन सिस्टम का निर्माण करता है, जिससे हमारा बॉडी का एक स्ट्रक्चर, एक ढांचा तैयार होता है। ये हड्डियाँ हमारे शरीर के बहुत ही इम्पॉर्टेंट organs, हार्ट, ब्रेन और लंग्स को प्रोटेक्ट करती हैं। हमारे शरीर का यह बहुत ही मजबूत पार्ट होता है जो हमारे शरीर को सुरक्षा प्रदान करता है। दोस्तों, अभी हम लोग मानव शरीर के बारे में पढ़ रहे थे। अगले वीडियो में बहुत जल्द एक नए चैप्टर के साथ मिलते हैं। Thanks for watching Pragyan Pathshala. इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि सारे बच्चे इससे लाभान्वित हो सकें। और बेल आइकन को हिट करना ना भूलें, क्योंकि अगले चैप्टर की आने वाले वीडियो आप तक पहुंच सके और आप लाभान्वित हो सकें। तब तक के लिए जय हिंद।